Brought to you by Cricket.com.
क्या टीम बना रहे हो? फैंटेसी टीम का सीक्रेट टिप चाहिए?
बनाओ अपनी विनिंग फैंटेसी टीम क्रिकलिटिक्स के साथ on cricket.com. Download cricket.com now. इस खेल में आदत लगना या आर्थिक जोखिम संभव है। जिम्मेदारी से खेलें।
बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak में। बात करेंगे उन भारतीय बल्लेबाजों के बारे में जो आईपीएल में खेल रहे हैं और उनका T20 world cup में सिलेक्शन हो सकता है। उन खिलाड़ियों के परफॉर्मेंस पर नजर डालेंगे कि कैसा परफॉर्मेंस निकल कर आ रहा है इस आईपीएल में, किस तरीके की बल्लेबाजी कर रहे हैं। कुछ नाम हम लेकर आए हैं और जिसमें से ज्यादातर खिलाड़ियों के नाम T20 world cup में आ सकते हैं। बड़े खिलाड़ी शामिल हैं जो लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, उन खिलाड़ियों पर भी नजर डालेंगे जो इस T20 world cup में एक्स फैक्टर हो सकते हैं भारत के लिए, लेकिन आईपीएल में उस हिसाब से परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है और उन खिलाड़ियों की तरफ भी नजर डालेंगे जो अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं लेकिन शायद T20 world cup में अपनी जगह पक्की ना कर पाए। तो एक बार आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, यहां पर आपको उन खिलाड़ियों के डाटा नजर आएंगे। तो एक एक करके आपको बताते हैं कि किस खिलाड़ी का प्रदर्शन कैसा रहा है इस आईपीएल में। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहां पर आपको Virat Kohli नजर आ रहे होंगे। Virat Kohli 10 match 500 run, strike rate एक सौ सैंतालीस दशमलव चार नौ का जबरदस्त परफॉर्मेंस Virat Kohli की तरफ से। और ये भारत के लिए बहुत अच्छी चीज़ है कि भारत का सबसे बढ़िया खिलाड़ी इस समय फॉर्म में चल रहा है और जबरदस्त तरीके से बल्लेबाजी कर रहा है। क्योंकि थोड़ा सा मन में सवाल था जब Virat Kohli India England test series में नहीं खेले थे, ये लगा था कि ब्रेक पर हैं कुछ समय से, कहीं वो फॉर्म पर असर ना कर जाए, लेकिन Virat Kohli तो एक लेवल और ऊपर होकर सामने आए हैं। चार फिफ्टी एक सौ लगा चुके हैं इस सीजन में। Rohit Sharma 9 मैच 311 रन, 160 के करीब का स्ट्राइक रेट एक सौ साठ दशमलव तीन जीरो। तो इनकी तरफ से एक स्टार्ट अच्छा मिल रहा है, लेकिन कुछ मैचों में इनकी तरफ से उस हिसाब से प्रदर्शन भी नहीं आया। तो Rohit Sharma ठीक ठाक बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन इनसे और ज़्यादा बेहतर बल्लेबाजी की उम्मीद है। 100 मार चुके हैं इस सीजन में, तो Rohit Sharma बचे हुए मैचों में चाहेंगे कि ये भी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करे। बाकी टीम इंडिया के कप्तान हैं, इनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें होगी जिस तरीके से ये स्टार्ट देंगे टीम के लिए मोमेंटम आगे सेट हो जाएगा। तो इनसे भी एक अच्छे मोमेंटम की तलाश होगी इस world cup में बल्लेबाजी में। Yashasvi Jaiswal 9 मैच दो सौ उनचास रन, एक सौ चौवन दशमलव छह पाँच का स्ट्राइक रेट, एक सौ लगा चुके हैं इस सीजन। स्टार्टिंग मैचेस में यशस्वी स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन 100 ने सारी डिबेट खत्म कर दी और टीम इंडिया के लिए वो T20 world cup में नजर आएंगे और उनसे उम्मीद होगी कि अच्छा प्रदर्शन करें। रिंकू सिंह, रिंकू सिंह के लिए अभी तक ये सीजन उस हिसाब से नहीं रहा, कई बार बल्लेबाजी बेहद नीचे आई है, कम गेंदें खेलने को मिली है, उस हिसाब से परफॉर्मेंस आई नहीं है। 8 मैच में 112 रन, एक सौ सत्तावन दशमलव सात चार का स्ट्राइक रेट, एक भी अभी तक 50 नहीं आई है यहाँ पर। सूर्य कुमार यादव 6 मैच एक सौ छियासठ रन, एक सौ इकहत्तर दशमलव एक तीन दो फिफ्टी लगाई है इस सीजन। तो Surya स्टार्टिंग के कई मैचेस नहीं खेले थे, बाद में वो आए, कुछ एक फिफ्टी बड़ी अच्छी लगाई है, तेज तर्रार बैटिंग की है, लेकिन उस हिसाब से परफॉर्मेंस और बेहतर हो सकती थी। तो Surya का तो ये है कि आ, वो क्या कर सकते हैं क्या नहीं, ये हर कोई जानता है। और आईपीएल में ठीक है, उस हिसाब से नहीं आई परफॉर्मेंस, कुछ एक इनिंग अच्छी आई, लेकिन उम्मीदें बहुत हैं इनसे T20 world cup में। और रिंकू की भी हमें हमने बात की, रिंकू के साथ भी वही है दोस्तों कि रिंकू क्या कर सकते हैं, काबिलियत क्या है उनकी एज अ फिनिशर वो हर कोई जानता है। अभी भले ही वो के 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 लिए चीज़ नहीं आ रही हो, लेकिन ये पता है कि रिंकू ने पिछले एक साल में भारत के लिए क्या किया। ऋषभ पंत की बात करते हैं, 10 मैच 371 रन, 160 का स्ट्राइक रेट है और यहाँ पर 350 लगा चुके हैं। ऋषभ पंत अचानक ही आए हैं क्योंकि एक दो महीने पहले बातें नहीं हो रही थी ऋषभ पंत के बारे में, इंजर्ड थे, लेकिन किस तरीके से वो आईपीएल में आएंगे ये हर किसी ने देख लिया और Rishabh Pant T twenty world cup team में शामिल हो सकते हैं, इसकी संभावनाएं हैं पूरी की पूरी। संजू सैमसन, इस खिलाड़ी ने जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है इस आईपीएल में, 9 मैच में तीन सौ पिचासी रन ठोक चुका है, एक सौ इकसठ दशमलव शून्य आठ का स्ट्राइक रेट, चार फिफ्टी। तो Sanju Samson T twenty world cup team में जरूर होने चाहिए, इनका परफॉर्मेंस बताता है ये। 9 मैच में राहुल 378 रन ठोक चुके हैं, एक सौ चौवालीस दशमलव दो सात के स्ट्राइक रेट, तीन फिफ्टी। इनका परफॉर्मेंस बड़ा अच्छा है, राहुल अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, लखनऊ को जिता भी रहे हैं, लेकिन क्या T20 world cup team में जगह बनेगी, ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि संजू सैमसन, ऋषभ पंत दो ऐसे विकेट कीपर बल्लेबाज है जो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। Shubman गिल 10 मैच 320 रन, 140 का स्ट्राइक रेट, 250। Shubman गिल ठीक ठाक परफॉर्मेंस कहेंगे, पिछला साल तो इन्होंने 900 रन ठोक दिया तो ऑलमोस्ट आईपीएल में, लेकिन इस साल Shubman गिल से वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस नहीं आई है। अब Shubman क्या T20 world cup team में जगह बना पाएंगे, एक बड़ा सवाल है, लेकिन अगर अभी बात करें तो रेस में थोड़े पीछे नजर आ रहे हैं। Shivam Dube 9 मैच 350 रन, एक सौ बहत्तर दशमलव चार एक का स्ट्राइक रेट, तीन फिफ्टी। इस खिलाड़ी ने बताया है कि ऐसा मिडिल ऑर्डर में आपको एक बल्लेबाज चाहिए जो इस तरीके से बल्लेबाजी कर सके, और सीएसके को हर मैच में आकर Shivam Dube ने एक ऐसा बल्लेबाजी ऑप्शन बनकर दिखाया है जो उनके लिए आखिर में काम आता है। गायकवाड़, Ruturaj Gaikwad, इस खिलाड़ी ने खूब रन बनाए हैं, 9 मैच में चार सौ सैंतालीस रन, एक सौ उनचास दशमलव चार नौ के स्ट्राइक रेट, तीन फिफ्टी, एक सौ। इस खिलाड़ी को याद होगा आपको, इंडिया ऑस्ट्रेलिया 5 मैचों की T20 सीरीज हुई थी, वहां मौका मिला था, 100 भी लगाया था गायकवाड़ ने, लेकिन उसके बाद भी Ruturaj Gaikwad शायद ही T20 world cup team में जगह बना पाए, क्योंकि जिस तरीके से अभी खबरें हैं, चर्चाएं हैं, उस हिसाब से Ruturaj Gaikwad शायद थोड़ा सा रेस में पीछे हैं। तो Ruturaj Gaikwad का ये परफॉर्मेंस उन्हें T20 world cup team में जगह ना बना पाए। तो अब बात करते हैं कुछ ऑलराउंडर्स की जो बैटिंग करते हैं, जिनके पास बैटिंग की काबिलियत है और वो T20 world cup team में जगह बना सकते हैं। तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं एक और डाटा, यहाँ पर रविंद्र Jadeja, Hardik Pandya, अक्षर पटेल दिखाई देंगे। ये तीनों ऑलराउंडर है। अभी हम इनकी बैटिंग पर बात कर रहे हैं क्योंकि बैटिंग एबिलिटी की यहाँ पर बात की जा रही है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर रविंद्र Jadeja ने 9 मैच में एक सौ सत्तावन रन ठोके हैं, Hardik Pandya ने 9 मैच में एक सौ संतानवे रन ठोके हैं। इसके अलावा अक्षर पटेल ने 10 मैच में एक सौ चौंतीस रन ठोके हैं। स्ट्राइक रेट Jadeja का एक सौ इकतीस दशमलव नौ तीन का है, Hardik का एक सौ इक्यावन दशमलव पाँच तीन का है और अक्षर का एक सौ पैंतीस दशमलव तीन पाँच का है। Jadeja और अक्षर ने एक एक फिफ्टी लगाई है। Hardik की तरफ से अभी तक कोई फिफ्टी देखने को नहीं मिली है। तो Hardik का जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा सा कंसर्न है। Jadeja भी बैटिंग में अभी तक कंसर्न ही नजर आए हैं। बॉलिंग में Jadeja बड़ा अच्छा कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा उनको बैटिंग में और ज़्यादा बेहतर होकर आना पड़ेगा और T20 world cup में उम्मीद करते हैं कि वो निकल कर सामने आएंगे एज आ बैटर भी बेहतर तरीके से। बाकी Hardik Pandya, उनकी फॉर्म कंसर्न है। Hardik Pandya को अगर T20 world cup team में जगह बनानी है तो वैसे उनका परफॉर्मेंस देखा जाए उस हिसाब से थोड़ा सा शायद रेस में पीछे रह जाते हैं, लेकिन जगह उनकी होगी टीम में, ये नज़र आ रहा है साफ तौर पर। और Hardik Pandya को जब T20 world cup में आप देखेंगे तो चाहेंगे कि थोड़ा और बेहतर परफॉर्मेंस लेकर वो सामने आए। और अक्षर पटेल, इनके नाम पर अभी 50-50 है, शायद मुहर लग भी सकती है, शायद मुहर नहीं भी लग सकती है, लेकिन अक्षर पटेल ने एक मैच में ऊपर जब बैटिंग करने का मौका मिला था तो वहाँ पर ठीक-ठाक बल्लेबाजी की थी और बॉल से तो ये अच्छा कर ही रहे हैं। तो आप लोग बताइए इन बल्लेबाजों में से किन बल्लेबाजों का नाम आप T20 world cup team में देखते हैं। कई नाम पक्के हैं, आप देख सकते हैं कि जैसे रोहित, विराट, यशस्वी, Surya, इनके नाम तो ऑलमोस्ट पक्के ही हैं, रविंद्र Jadeja के नाम भी। लेकिन आप बताइए अपनी स्पेशल राय, चाहे वो संजू सैमसन के लिए हो, ऋषभ पंत के लिए हो, के एल राहुल के लिए हो, Hardik Pandya के लिए हो, अक्षर पटेल के लिए हो, कमेंट में बताइए। वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी जरूर बजाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।
मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए Sports Tak ऐप।